हे एवरीवन, मैं भावी, आप सभी का अपने ही चैनल bhaweeyash में बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप लोग? I hope सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे। सो फ्रेंड, आज मैं बात करने वाली हूँ, जैसे कि आप लोगों को पता ही है विंटर सीजन स्टार्ट होने वाला है। विंटर सीजन में हमारे हाथ पाँव काफ़ी ज़्यादा फट जाते हैं। इसके लिए क्या कुछ आप लोगों को करना है, सब कुछ मैं आज आप लोगों को video में बताने वाली हूँ। अगर आप लोगों के हाथ या पाँव विंटर सीजन में जैसे सर्दियों के मौसम स्टार्ट हो जाता है, तो अगर आप लोगों के पाँव कुछ इस तरीके से दिख दिखते हैं या ऐसे हो जाते हैं, तो ये वीडियो सिर्फ आप लोगों के लिए है। क्या होता है ना कि क्या कारण होते हैं, किन कारणों की वजह से फटता है, सब कुछ मैं आप लोगों को video में आगे बताते चलूँगी। अगर आपके पाँव भी इस तरीके से फट जाते हैं तो ये क्रीम सिर्फ आप लोगों के लिए है। अगर आप लोग इसे इस्तेमाल करेंगे तो आपके पाँव एकदम मलाई जैसे चिकने हो जाने वाले हैं, कुछ इस तरीके से। तो अगर आप लोग भी चाहते हैं विंटर सीजन में आपके पाँव बिल्कुल ना फटे, एकदम सॉफ्ट और मुलायम रहे, तो इस क्रीम को इस्तेमाल करने के बाद आप, आपके भी पाँव कुछ इस तरीके से दिखने वाले हैं। तो ज़्यादा बातें ना करते हुए video को स्टार्ट कर लेते हैं, आइए देख लेते हैं। सो फ्रेंड, क्या करना है, हमें एक बर्तन लेना है जो कि मतलब आप यूज़ नहीं करते होंगे, बहुत ही पुराना सा बर्तन हो कोई, तो जैसे कि मैंने ले लिया है, इसे हम यूज़ नहीं करते हैं। अगर आप लोगों के पास आप लोगों के पास में कुछ और है, पुराना सा बर्तन या कुछ और चीज़ है जिसमें आप ऑयल को गर्म कर सकते हैं, तो आप वो ले सकते हैं। तो इसमें मैंने ऑलिव ऑयल लिया है करीब दो चम्मच। अगर आप इसकी क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं, ठीक। तो इसे हम यूज़ नहीं करते हैं, तो इसलिए मैं इस बर्तन में ऑयल को गर्म करूँगी। तो आप लोग देख सकते हैं मैंने गर्म कर दिया है, थोड़ा सा बर्तन जल भी गया है। अगर आप लोग चाहें तो इसकी जगह पे जो भी आपके पास है कुछ और, तो आप उसमें ऑयल को गर्म कर सकते हैं। अब हमें क्या करना है, इसमें मोमबत्ती के टुकड़े टुकड़े करने हैं, कैंडल के मतलब छोटे छोटे टुकड़े करके इस तरीके से इसमें ऐड करने हैं और धीरे धीरे ये पिघलते रहेंगे। ऑयल ठंडा नहीं होना चाहिए, इस बात का भी ध्यान देना है। अगर ऑयल ठंडा हो जाए तो आप लोगों को ऑयल को दोबारा से गर्म करना है, ठीक। तो इस तरीके से इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है, जैसे कि मैं कर रही हूँ, आप लोग देख सकते हैं। अच्छे से छोटे छोटे पीस बना के इसमें ऐड कर लेना है। ज़रूरी नहीं कि मैं इस प्लेट में कर रही हूँ तो आप भी सेम ऐसे ही करें। आपके पास जो भी बर्तन हो आप उसमें इस तरीके से ऑयल को गर्म करके मोमबत्ती को छोटे छोटे टुकड़े करके कैंडल के इस तरीके से ऐड कर सकते हैं, ठीक। उसके बाद इस तरीके से मिक्स कर लें। अब आप लोगों को करना क्या है, मैं आप लोगों को बताते चलूँ, जो होता है नहीं पूजा वाला कपूर मैंने यहाँ पे लिया है। मैं यहाँ पे दो कपूर के छोटे छोटे पीस जो रहते हैं उन्हें ऐड करूँगी। इस तरीके से फिंगर की मदद से आप लोगों को इसमें मतलब इसको तोड़ के इसमें ऐड करना है। इस तरीके से देखो, इस तरीके से अगर आप दबाएंगे ना तो आसानी से ये टूट जाएगा। तो इसे इसमें ऐड कर लेना है कपूर के दो टुकड़े। बरसात के मौसम में, ठंड के मौसम में अधिकतर हमारी स्किन फट की जाती है, पानी की कमी हो जाती है जब हमारे शरीर में, तो इसलिए भी हमारी स्किन फट जाती है। कई कारण होते हैं, या आप लोग अपनी मतलब स्किन के हाथ पाँव के अच्छे से केयर नहीं करते हैं, टाइम टू टाइम उनको साफ नहीं रखते हैं, तो इस वजह से भी हाथ पाँव फट जाते हैं। तो पानी आप लोग पीते रहिए, जब शरीर में पानी की कमी होती है तो इस वजह से भी फट जाते हैं। या आप लोग पानी में अधिक काम करते हैं, जैसे कि बार बार बर्तन धोने, बार बार कपड़े धोते हैं, तो इस तरीके से अगर हम पानी के मतलब पानी का काम बार बार करें तो इस वजह से भी हमारे हाथ या पाँव फटने लग जाते हैं। तो अब आप लोगों को क्या करना है, जब आप लोग इसे गर्म करेंगे ना तो एक चम्मच और इसमें ऑयल मतलब तेल ऐड करना है, उसके बाद इसे गर्म करना है। तो आप लोग देख सकते हैं मैंने गर्म कर लिया है, तो अच्छे से ये पिघल गया है कपूर भी और कैंडल भी। उसके बाद कुछ इस तरीके से देखिएगा, आप लोग देख सकते हैं जिस बर्तन में मैंने गर्म किया है उसके कोने में एकदम वाइट वाइट कलर दिखने लग गया है, इसका क्रीम मतलब बनना स्टार्ट हो गया है। तो क्रीम बनने में कितना टाइम लगेगा मैं आप लोगों को बता देती हूँ, पाँच मिनट लगेगा, ठीक। तो जिस तो स्टोर मतलब स्टोर जिसमें करने वाले हो उस इसमें मतलब ऐड कर लें जितना भी आप लोगों ने बना रखा है। तो इसका अब हमें करना क्या है, इस तरीके से इसमें ऐड कर लेना। मैं इसे पंद्रह दिन के लिए मैंने स्टोर करके रख दूँगी। तो आप लोग चाहो तो इसकी क्वांटिटी जितनी भी चीज़ें मैंने ऐड की है कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो अब आप लोगों को करना क्या है, कम से कम पाँच मिनट का वेट करना है। आप लोग देख सकते हो इसके कोने कोने से एकदम से वाइट वाइट कलर आ रहा है, मतलब क्रीम बनना स्टार्ट हो रहा है। तो आप लोग दस मिनट पाँच मिनट वेट करेंगे तो इस तरीके से दिखने लग जाएगा। अब आप लोग देख सकते हैं क्रीम बन के एकदम तैयार हो गया है। तो ये क्या होगा ना, बाद में आ, मतलब एक दो घंटे बाद ये अच्छे से टाइट हो जाएगा। जब भी आप अपनी स्किन में अपने फटे वाले एरिया या हाथ में लगाएं तो आप लोगों को क्या करना है, खाली बर्तन में लेना है, हल्का सा गर्म करके इसे इस्तेमाल करना है। अभी तो आप इसे आसानी से इस्तेमाल कर लेंगे, लेकिन कुछ टाइम बाद ये एकदम हार्ड हो जाएगा। तो इसे सॉफ्ट बना के इस तरीके से अपने पाँव में मसाज करना है, जैसे कि मैं आप लोगों को हाथ में लगा के दिखा रही हूँ। तो ये चीज़ आप लोगों को अपने पाँव में करने हैं। तो इस तरीके से अगर आप लोग करेंगे ना डेली नाइट में, ठीक, सोने से पहले आप लोग इसे लगा लें और सुबह एकदम आराम से हल्के गुनगुने पानी से पैरों को अच्छे से साफ कर लें। इससे क्या होगा ना, आपकी स्किन बिल्कुल नहीं फटेगी और सॉफ्ट और मुलायम एकदम मलाई जैसी चिकनी स्किन होगी। सर्दियों के मौसम में लगेगा नहीं कि ठंड का मौसम आ रखा है। तो सेम आप लोग ऐसे ही कर लें जैसे मैंने आप लोगों को बता रखा है।
तो बहुत ही अच्छी क्रीम है, आपके हाथ पाँव को अच्छे से केयर करेगी। तो अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आज के लिए इतना ही, मिलती हूँ अपने अच्छे से न्यू वीडियो के साथ। Thank you so much.